Welcome back. मग कसे आहात सगळे, आप कैसे हो नीचे कमेंट करके जरूर बता सकते हो। और आज की इस वीडियो में OnePlus Nord 3 versus OnePlus 11R के बीच में फुल कंपैरिजन, हाँ कंपैरिजन करना बनता है बनता है क्योंकि कैमरा सेंसर तो बिल्कुल सेम इनके अंदर देखने मिलता है, तो ऑप्टिमाइजेशन कैसे ये भी चेक करना बनता है। और दोनों के अंदर आपको लगभग पाँच से छह हजार का ही प्राइस डिफरेंस देखने मिलता है, तो एक्स्ट्रा देके 11R लेना चाहिए या पाँच छह हजार सेव करके नॉर्ड 3 लेना चाहिए। आज की इस वीडियो से पूरा क्लियर कट होगा, तो वीडियो कंप्लीटली देख लेना। सबसे पहले प्राइस की बात करें तो ये वीडियो बनाने के लिए मुझे सेवेंटी फाइव थाउजेंड अपने खुद के जेब से लगाने पड़े हैं, क्योंकि दोनों भी मैंने अमेज़न से बाय किए थे। तो नॉर्ड 3 लगभग थर्टी फोर थाउजेंड के अराउंड देखने मिलता है, तो 11R आपको चालीस हजार के अराउंड देखने मिलता है। और स्टोरेज की बात करें तो दोनों पे बेस वेरिएंट आपको एट जीबी रैम देते हैं और वन ट्वेंटी एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज देते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कि मैं मार्क सिस्टम भी रख रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे इन फोनों में जो पॉइंट्स देखने मिलते हैं, जैसे कि कैमरा हो गया, गेमिंग हो गई, इनको हम मार्क देते हैं, एक मार्क, दो मार्क, तीन मार्क, जीरो मार्क। और इसका मतलब क्या होता है ऊपर भी आप रीड कर सकते हो। चलो सबसे पहले बात आती है डिजाइन की, तो डिजाइन में कौन सा फोन यहाँ पे बेटर देखने को मिलता है। तो सबसे पहले फ्रेम की बात करें तो दोनों के अंदर आपको प्लास्टिक की फ्रेम यहाँ पे देखने को मिल जाती है, बट यहाँ पे बात करें नॉर्ड 3 की फ्रेम आपको बॉक्सी टाइप देखने को मिल जाती है, बट 11R की फ्रेम आपको यहाँ पे थोड़ी सी ग्लॉसी देखने को मिलती है और उसके साथ यहाँ पे थोड़ा सा कर्वेचर भी देखने को मिल जाता है। तो पकड़ने में 11R ज्यादा हैंडी फील होता है as compare to Nord 3। But यहाँ पे आप देखते हो तो यहाँ पे जो बॉक्सी फ्रेम है ना नॉर्ड 3 की, ये बेटर देखने को मिल जाती है। उसके साथ बैक पैनल की बात करें तो दोनों के अंदर आपको ग्लास का बैक पैनल देखने को मिलता है, बट यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है नॉर्ड 3 का बैक पैनल, इसके वजह से ये इजीली गंदा होता है। बट यहाँ पे 11R की बात करें तो ये मैट फिनिश के साथ आता है, तो ये उंगलियों के वगैरह निशान इसके ऊपर नहीं आते हैं, तो डेफिनेटली बैक डिजाइन आपको 11R की बेटर देखने को मिल जाएंगी। उसके साथ सामने से डिजाइन की बात करें, मतलब फ्रंट व्यू से बात करें तो यहाँ पे दोनों के भी डिस्प्ले आपको बेजललेस देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पे नॉर्ड 3 के अंदर आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलता है, बट बेजललेस पूरा का पूरा। बट 11R के अंदर आपको एक कर्व्ड पैनल देखने को मिलता है, तो ये भी पूरा का पूरा बेजललेस देखने को मिलता है। जिनको फ्लैट डिस्प्ले पसंद है वो नॉर्ड की तरफ चला जाएगा और जिनको कर्व्ड पैनल पसंद है वो 11R की तरफ चला जाएगा। बाकी वेट की बात करें तो यहाँ पे नॉर्ड 3 का वेट 192 ग्राम देखने को मिलता है, तो 11R 204 के आसपास देखने को मिलता है, तो 11R थोड़ा सा यहाँ पे हेवी फील होता है। बाकी आपके हाथ छोटे हैं तो दोनों भी यूज करने में दिक्कत होगी वन हैंड से, आपके हाथ मेरे जैसे बड़े हैं तो वन हैंड से यूज करने में दिक्कत नहीं होगी। उसके साथ मैंने चेक किया कि हेडफोन जैक का गड्ढा देखने को मिलता है कि नहीं, तो कहीं भी आपको हेडफोन जैक का गड्ढा थ्री पॉइंट फाइव एम वाला देखने को नहीं मिलता। बट एक अच्छी चीज है कि यहाँ पे आपको ऊपर के साइड में दोनों के फोन के अंदर आपको आईआर ब्लास्टर देखने को मिल जाते हैं और उसके साथ दोनों फोन के अंदर आपको अलर्ट स्लाइडर देखने को मिलता है, मतलब अलर्ट स्लाइडर से आप फोन को इजीली रिंग, म्यूट पे या वाइब्रेशन पे डाल सकते हो, तो ये फीचर दोनों के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद मैंने सिम ट्रे चेक किया तो ड्यूअल सिम का सपोर्ट देखने को मिलता है, मेमोरी कार्ड का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, तो हाइब्रिड स्लॉट यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता। उसके बाद मेरी मेन टेस्टिंग रहती है कि डिस्प्ले किसका बेटर देखने को मिलता है। देखो 11R के अंदर आपको six point seven eight inch AMOLED curved panel देखने को मिलता है, तो six point seven four inch flat AMOLED one twenty hertz refresh rate के साथ आप नॉर्ड 3 के अंदर आपको पैनल देखने को मिलता है। और जितना मैंने इंडोर टेस्ट किया दोनों के अंदर आपको लगभग 600 प्लस नीट्स के ऊपर ब्राइटनेस देखने को मिलती है, तो इंडोर में कोई दिक्कत नहीं होती। इवन आप आउटडोर में यूज करते हो तो अभी यार यहाँ पे बारिश चल रही है, थोड़ा सा वेदर मतलब पूरा रेनी जैसा है, इसी कंडीशन में तो बहुत ही ज्यादा ब्राइटनेस देखने को मिल रही थी। इवन सनलाइट के अंदर भी आपको कोई दिक्कत दोनों के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। उसके साथ यूट्यूब के अंदर फोर के एच डी आर वीडियोस दोनों के अंदर सपोर्ट देखने को मिलता है। इवन नेटफ्लिक्स के ऊपर भी एच डी आर टेन का सपोर्ट दोनों के अंदर मुझे देखने को मिला। उसके बाद यूट्यूब पे जैसे मैंने एच डी आर वीडियोस try की तो इलेवन आर के अंदर एक बग देखने को मिलता है। एच डी आर वीडियो लगाने के बाद लैंडस्केप पे आप वीडियो को लेके जाते हो तब भी ब्राइटनेस ड्रॉप करता है। ये तगड़ा इशू है और इसको वन प्लस को फिक्स करना चाहिए। वैसे वीडियोस के अंदर दोनों के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, आपको कलर साइंस वगैरह ठीक ठाक देखने को मिलता है, डीप ब्लैक वगैरह देखने को मिलता है। आपको तो पता है कि एमोलेड पैनल के साथ जो वीडियोस का एक्सपीरियंस होता है वो बहुत सही होता है और दोनों के अंदर सही एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। उसके साथ दोनों के अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है और उसका भी स्पीड मुझे बहुत सही देखने को मिला। उसके साथ दोनों के अंदर आपको टक टक वाली वाइब्रेशन मोटर देखने को मिलती है और यहाँ पे जितना मैंने टेस्ट किया दोनों की इंटेंसिटी या जो टक टक फील है ये सही देखने को मिला। इवन आप कुछ टाइप कर रहे हो तभी भी टक टक फील आता है। इवन आप रिसेंट में जाके ऐप पेजेस को स्क्रॉल करते हो तभी भी दोनों के अंदर टक टक फील आता है, मतलब इंटीग्रेशन भी बहुत सही देखने को मिलता है। उसके साथ दोनों के अंदर ड्यूल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं और इनका जो आउटपुट है ना ये मुझे सही लगा।
My heart's Everybody knows my heart's breaking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
उसके बाद मैंने चेक किया नेटवर्क, नेटवर्क में कौन सा फोन बेटर है, तो यहाँ पे दोनों के अंदर फोर जी प्लस का टकाटक सपोर्ट देखने को मिलता है और दोनों के अंदर नाइन नाइन फाइव जी के बैंड्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे फाइव जी का स्पीड भी दोनों के अंदर सही देखने को मिलता है। उसके बाद मेन पार्ट आता है परफॉर्मेंस का। परफॉर्मेंस में कौन सा फोन बेटर देखने को मिलता है, देखो इलेवन आर के अंदर आपको स्नैपड्रैगन का एट प्लस जेन वन देखने को मिलता है, तो डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड आपको नॉर्ड थ्री के अंदर देखने को मिलता है। और अनटू टेन में इनके स्कोर मैंने चेक किए तो लगभग नॉर्ड थ्री नाइन लाख के आसपास चला जाता है, तो इलेवन आर लगभग टेन लाख के आसपास चला जाता है। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस स्कोर के हिसाब से ज्यादा performance score OnePlus eleven R दे रहा है, बट गेमिंग में यार थोड़ा सा निराशा होता है, बताता हूँ आगे। उसके बाद सीपीयू थ्रोटलिंग भी मैंने चेक की। सीपीयू थ्रोटलिंग के अंदर OnePlus eleven R three lakh four thousand के आसपास एवरेज जीआईपी स्कोर दे रहा था और 95% की परफॉर्मेंस दे रहा था। तो Nord three two lakh thirty four thousand के आसपास एवरेज जीआईपी स्कोर दे रहा था और 60% की परफॉर्मेंस दे रहा था। बट यहाँ पे ग्राफ की बात करें तो वन प्लस इलेवन आर में भी कभी कभी रेड ग्राफ आते हैं और कभी कभी ग्रीन ग्राफ आता है। तो यहाँ पे नॉर्ड थ्री में जितना मैंने ट्राई किया यहाँ पे रेड और ऑरेंज का कॉम्बिनेशन ही मुझे देखने को मिल रहा था, मतलब लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस में थोड़ी सी दिक्कत आपको हो सकती है। उसके बाद यूएफएस स्टोरेज 3.1 दोनों के अंदर देखने को मिलता है, तो उस हिसाब से आपको रीड राइट स्पीड यहाँ पे मैंने जितना चेक किया तो कम ही देखने को मिल रहा है दोनों के अंदर भी। अब यहाँ पे iQOO NEO 7 PRO होता तो रीड राइट स्पीड यार जबरदस्त उसकी देखने को मिल जाती है। उसके बाद मैंने देखा कि इन प्रोसेसर के साथ काइनमास्टर ऐप कितना ऑप्टिमाइज है, तो यहाँ पे मैंने काइनमास्टर ऐप से सेम लेंथ का सेम साइज का वीडियो दोनों के अंदर यहाँ पे एक्सपोर्ट किया, तो यहाँ पे इलेवन आर पहले एक्सपोर्ट कर पा रहा था और ये फास्ट एक्सपोर्ट करता है। मतलब आप वीडियो एडिटिंग के लिए फोन लेते हो तो यहाँ पे आपको बेटर एक्सपोर्टिंग का स्पीड इलेवन आर देगा और यहाँ पे कितना सेकंड का डिफरेंस आ रहा था यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद मेरी मेन प्रायोरिटी रहती है कि इन प्रोसेसर के साथ सॉफ्टवेयर कितना ऑप्टिमाइज है, तो दोनों के अंदर आपको ऑक्सीजन ओएस वन देखने मिलता है और दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड तेरह का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और जितना मैंने चेक किया सिस्टम के अंदर या सॉफ्टवेयर के अंदर एड्स है कि नहीं, तो एड्स नहीं आती, बट ऐप के रिकमेंडेशन कभी कभी आते हैं। जैसे आप ऐप ड्रॉअर में जाके कोई ऐप सर्च करते हो, जैसे कि मैंने कर लिया मान लो ब्राउजर, तो यहाँ पे मुझे ना बहुत सारे थर्ड पार्टी एप्स के रिकमेंडेशन यहाँ पे डायरेक्ट आते हैं और इंस्टॉल करने का ये रिकमेंडेशन रहता है। तो मेरे हिसाब से यार थर्टी थाउजेंड के ऊपर हम जा रहे तो यार ऐसे फालतू के रिकमेंडेशन क्यों ही आने चाहिए। उसके बाद मैंने ब्लोटवेयर चेक किया तो तीन तीन चार चार ब्लोटवेयर देखने को मिलते हैं, बट काम किया है यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद मेरी मेन प्रायोरिटी रहती है कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दोनों के अंदर कैसे देखने को मिलता है। देखो सिस्टम के अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट बहुत मस्त चलता है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। बट जैसे ही आप इंस्टाग्राम ओपन करते हो वहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, ट्विटर ओपन करते हो वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, फेसबुक ओपन करते हो वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, बट जैसे आप दोनों के अंदर यूट्यूब ओपन करते हो तो नॉर्ड थ्री नाइनटी हर्ट्ज पे आता है यूट्यूब के अंदर और OnePlus eleven R sixty hertz पे आता है। चालीस हजार का फोन और यूट्यूब 60 हर्ट्ज स्क्रोलिंग देता है, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। तो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सब जगह होना चाहिए मेरे हिसाब से। उसके बाद स्मूथनेस देखा तो नॉर्मल ऐप ओपनिंग क्लोजिंग में यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, दोनों के एनिमेशन स्मूथ देखने मिलते हैं। इवन मैंने चेक किया कि तो कौन सा फोन पहले फटाफट ऐप्स ओपन करता है, तो यहाँ पे मैंने नोटिस किया इलेवन आर थोड़े से पहले ऐप्स को फटाफट ओपन कर रहा था और हेवी ऐप्स मतलब बीजीएमआई भी मैंने ट्राई की थी तो इलेवन आर ने ही पहले ओपन की थी। उसके बाद बग्स की बात करें तो इलेवन आर के अंदर एक ही बग है, एच डी आर वीडियोस आप प्लेबैक करते हो यूट्यूब के अंदर तो ब्राइटनेस ड्रॉप करता है लैंडस्केप मोड में, ये चीज देखने मिली। ऐसा कोई इशू नहीं है नॉर्ड थ्री के साथ, ऐसे कोई मेजर बग इनके अंदर मुझे नोटिस नहीं हुए। बाकी फीचर्स तो यार सॉफ्टवेयर के अंदर भर भर के आते हैं, आप बहुत ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हो और इवन आप दोनों के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, बस आपको प्ले स्टोर से ओ डायलर इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके बाद प्रॉक्सिमिटी सेंसर का इशू है कि नहीं मैंने चेक किया तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर का इशू बिल्कुल दोनों के अंदर देखने को नहीं मिलता, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे अपडेट हिस्ट्री की बात करें तो अपडेट तो फटाफट आते हैं इनके अंदर। उसके साथ इनके अंदर आपको थ्री मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे और उसके साथ फोर ईयर्स की सिक्योरिटी पैच लेवल भी देखने को मिल जाएंगे, मतलब अपडेट्स तो इनके अंदर भर भर के देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद मैंने चेक किया कि इन प्रोसेसर के साथ गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, तो मैं मेनली बीजीएमआई ही टेस्ट करता हूँ। तो दोनों के अंदर आपको स्मूथ प्लस एक्सट्रीम देखने को मिलता है, मतलब स्मूथ में सिक्सटी एफपीएस और दोनों के अंदर आपको एचडीआर में एक्सट्रीम मतलब एचडीआर में भी सिक्सटी एफपीएस देखने को मिलता है। और दोनों के अंदर जितने मैंने बीजीएमआई को ट्राई किया तो टीडीएम मैचेस में वगैरह दोनों के अंदर कोई दिक्कत नहीं होता। बट जैसे आप हेवी गेम खेलते हो, मान लो आप शनो कैंप पे ज्यादा मतलब गेम प्ले करते हो, तो वहां पे दोनों फोन दिक्कत करते हैं, दोनों फोन के अंदर एफपीएस में तगड़े ड्रॉप देखने मिलते हैं। इवन नॉर्ड थ्री फोर्टी एफपीएस के आसपास भी आता है तो इलेवन आर भी पीछे नहीं है, ये भी फिफ्टी फिफ्टी फाइव एफपीएस के आसपास रहता है। दोनों के अंदर चिपक के सिक्सटी एफपीएस की गेमिंग नहीं मिलती, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो कैजुअल गेमिंग के लिए कोई दिक्कत नहीं है, बट आप ऐसे टूर्नामेंट वगैरह खेलते हो या ज्यादा ही आप हेवी गेमिंग करते हो तो दोनों भी फोन आपको गेमिंग के लिए मैं रिकमेंडेड नहीं करूंगा। उसके बाद मैंने चेक किया कि इनके अंदर जो पांच हजार एम एच की बड़ी बैटरी देखने मिलती है वो कैसे चलती है, तो दोनों के अंदर जितना भी मैंने टेस्ट किया लगभग छह से लेकर सात घंटे के बीच में ऑन स्क्रीन इजिली निकल जाता है। तो एक दिन की पूरी बैटरी लाइफ दोनों के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। और उसके साथ मैंने देखा कि चार्जिंग का स्पीड कैसा देखने मिलता है। अभी इलेवन आर के साथ हंड्रेड वाट का फास्ट चार्जर आता है तो नॉर्ड थ्री के साथ एटी वाट का फास्ट चार्जर देखने मिलता है। तो इलेवन आर लगभग थर्टी टू थर्टी सिक्स मिनट में फुल चार्ज होता है, तो नॉर्ड थ्री लगभग thirty eight to forty one minutes के बीच में फुल चार्ज होता है। तो यहाँ पे लगभग आपको पांच से छह मिनट का ही डिफरेंस देखने को मिल जाएगा।
But battery life and charging speed का कॉम्बिनेशन दोनों के अंदर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। उसके बाद मेन पार्ट आता है कि कैमरा किसका बेटर देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे मैं भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था, क्योंकि दोनों के अंदर सोनी IMX 890 का 50 मेगापिक्सल विथ OIS का मेन सेंसर देखने को मिलता है। बट यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन है ना, ये आपको थोड़ी सी डिफरेंट देखने को मिलती है, आगे पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आप कैमरा स्पेसिफिकेशन ऊपर रीड कर सकते हो। और हाँ, यहाँ पे जो कैमरे सैंपल्स मैं दिखा रहा हूँ और मैं जो जजमेंट कर रहा हूँ वो मे भी डिफरेंट हो सकता है, क्योंकि मुझे कुछ अलग कलर पसंद आ सकते हैं तो आपको कुछ अलग तो आपको कुछ अलग प्रोसेसिंग पसंद आ सकती है, तो अपने हिसाब से यहाँ पे जजमेंट कर लेना।
तो पहला नॉर्मल शॉट देख सकते हो, बेटर आया था दोनों के अंदर, डायनेमिक रेंज वगैरह सही थी। बट जैसे ही मैंने ह्यूमन सब्जेक्ट का फोटो लिया तो यहाँ पे दिक्कत दे रहा था नॉर्ड 3, बैकग्राउंड लाइट बिल्कुल मैनेज नहीं हो रही थी। बट 11R देख सकते हो, बैकग्राउंड लाइट बैकग्राउंड सब कुछ इसके अंदर मस्त था, डायनेमिक रेंज भी मस्त थी। बट जैसे मैंने अल्ट्रा वाइड में फ़ोटो खींचा तो नॉर्ड 3 फिर से यार पूरा इमेज को डार्क डार्क कर रहा था ऑब्जेक्ट को। बट यहाँ पे 11R में लाइट कंट्रोल बेटर थी। उसके बाद मैंने पोर्ट्रेट मोड ट्राई किया तो दोनों के अंदर मस्त फोटो आ रहे थे और एज डिडक्शन भी दोनों के अंदर बेटर था। बट हल्की सी 11R की फ़ोटो मुझे पर्सनली बेटर लग रही थी। और एक शॉट मैंने ट्राई किया तो यहाँ पे बैकग्राउंड देख सकते हो, बैकग्राउंड ब्लर जो है वो 11R का मोर नेचुरल लगता है। बट यहाँ पे नॉर्ड 3 में बैकग्राउंड यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट फील होता है इमेज के साथ, तो यहाँ पे अपनी अपनी चॉइस हो सकती है। बाकी सेल्फी पोर्ट्रेट मैंने ट्राई किया तो 11R में बैकग्राउंड फिर से नेचुरल लग रहा था और मस्त दिख रहा था। बट यहाँ पे लाइट कंट्रोल में थोड़ा दिक्कत कर रहा था नॉर्ड 3, जैसे चेहरे के ऊपर देख सकते हो। और एक फ़ोटो देख सकते हो, यहाँ पे भी एज डिटेक्शन तो प्रॉपरली था, बट लाइट कंट्रोल मुझे 11R का बेटर लगा। उसके साथ मैंने लो लाइट में फ़ोटो खींचा तो बेशक यहाँ पे नॉर्ड 3 बेटर परफॉर्म कर रहा था, हल्का सा रेडिश टोन था, बट नॉर्ड 3 की ही फ़ोटो के अंदर ज़्यादा डिटेल मुझे इंडोर लाइट में देखने मिली। बाकी 50 मेगापिक्सल शॉट लिया तो डिटेल्स भाई ऑलमोस्ट सिमिलर सी देखने मिलती है, यहाँ पे एक्स्ट्रा डिटेल्स वगैरह ज़्यादा डिटेल देखने को नहीं मिलती। बाकी फोर के सिक्सटी एफ पी एस दोनों के अंदर देखने को मिलता है। बेटर कलर और स्टेबलाइजेशन मुझे 11R के अंदर देखने को मिला। बाकी ten eighty P sixty F P S दोनों के अंदर सही है, but better stabilization 11R के अंदर देखने को मिलता है।
उसके बाद आती है ब्रांड वैल्यू। ब्रांड वैल्यू मतलब दोनों ही फोन एक ही ब्रांड से आते हैं तो ब्रांड वैल्यू ज़्यादा देखने मिलती है। बट आजकल जो ग्रीन लाइन का इशू चल रहा है, वन प्लस के फोनों के ऊपर एक ग्रीन लाइन आ रही है, मे बी ये ऐसे ही ये प्रॉब्लम बढ़ता रहा तो डेफिनेटली वन प्लस की ब्रांड वैल्यू कम होने वाली है। आज तो सही है बट आगे जाके क्या होगा पता नहीं। और वन प्लस में जो ग्रीन लाइन का इशू आ रहा है डिस्प्ले सेक्शन के अंदर, वन प्लस को जल्द से जल्द इसको फिक्स करना चाहिए। बाकी ब्रांड वैल्यू ज्यादा होने की वजह से ये दोनों भी फोन आप मार्केट में सेल करने जाते हो ना, इजीली सेल हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये था फुल कंपेरिजन। और अब विनर कौन सा है, तो मार्क सिस्टम के अकॉर्डिंग आप विनर ऊपर के साइड में यहाँ पे देख सकते हो किसको कितने मार्क्स मिले हैं, यहाँ पे ऊपर चेक कर लेना। फिर भी यहाँ पे मैं कहूँ आपका टाइट बजट है और आपके पास 34,000 ही है तभी आपको नॉर्ड 3 लेना चाहिए। और आप चार पाँच हज़ार और एक्स्ट्रा डाल सकते हो और आपका बजट चालीस हज़ार है तो आप डेफिनेटली OnePlus 11R की तरफ जा सकते हो, क्योंकि 11R में आपको बेटर कैमरा देखने को मिल जाएगा, बेटर वीडियोग्राफी भी देखने को मिल जाएगी और उसके साथ कर्व्ड पैनल भी देखने को मिल जाएगा। जिनको कर्व्ड डिस्प्ले पसंद आता है डेफिनेटली वो 11R की तरफ जा सकते हो। तो ऐसा कुछ एक कंपेरिजन था और I hope so सारे पॉइंट्स आप देख के भी इन दोनों में से कौन सा बाय करना है ये डिसाइड कर पाओगे। और मैं यार डायमेंसिटी से ज्यादा स्नैपड्रैगन के ऊपर भरोसा रखता हूँ, तो ये भी मेरा बाइंग का फैक्टर हो सकता है। तो ऐसा कुछ था ये फुल कंपैरिजन, आपको कैसे लगा नीचे जरूर कमेंट कर सकते हो और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपका कोई भी सजेशन फीडबैक नीचे कमेंट कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।